Hello everyone, welcome once again to Tpoint Academy. ये वीडियो आपने थंबनेल देखा होगा तभी आए होंगे। जी हाँ, इंडिया का T twenty squad already BCCI ने अनाउंस कर दिया है। आप सभी की अपनी राय होगी, मैं चाहता हूं अपनी राय यहाँ कमेंट में रख के रखे, और मैं एक एनालिसिस लेके आया हूँ कुछ डेटास के साथ जो आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि इंडिया में क्रिकेट जी जान है, भले world cup का फाइनल आ रहे हैं, तो दिल है कि मानता नहीं और चले जाते हैं। तो इस बार ये आपको पता है कि यूएसए और वेस्ट इंडीज में मिला के होगा, ये तो आप सभी को पता है कि वेस्ट इंडीज के कुछ कंट्रीज में और, और इंडिया का शेड्यूल भी आ गया है। कनाडा से है मैच उसका, पाकिस्तान से है, तो मतलब जिस ग्रुप में उसमें एक ढंग की कंट्री हमारे को पाकिस्तान मिली है, बाकी सबका अलग है। बात करते हैं हमारे captain the mister hitman the Sharma ji का बेटा रोहित शर्मा जी। इनकी कैपेसिटी पे डाउट नहीं किया जा सकता, जिस तरह से इंडिया के लिए इन्होंने 50-50 world cup में जिस तरह से शुरुआत दी थी, हालांकि हालिया हालिया आईपीएल फॉर्म को आप इग्नोर करें तो कैप्टन है, कैप्टन की फॉर्म बेटर है तो अच्छी बात है, ना भी हो तो टीम को संभालना एक बड़ी जिम्मेदारी होती है जो ये बखूबी जानते हैं। देखा जाए तो in the T twenty last five years में इनके बात करें तो 128 इनिंग्स में इन्होंने बैटिंग की है, जिसमें 3334 रन है, एवरेज 26.88 का है। Strike rate, strike rate matter करती है, but as a captain, as a opener पिछले पांच सालों में काफी सारी चीजें चेंज हुई हैं, पिचेस चेंज हुई हैं, एंड आप इन पे डाउट नहीं कर सकते। लेकिन आपकी अपनी राय है तो कप्तान ही चेंज करना चाहते हो तो प्लीज जरूर बताएं। और ये तो बस हाथ में सपना रह गया यार, देख के बुरा लगता है। चलिए, यशस्वी जायसवाल इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट में धमाकेदार परफॉर्मेंस, आईपीएल में अभी एक सेंचुरी लगाई है मुंबई के खिलाफ शर्मा जी के सामने। उन्होंने बोला भी था कि मुझे रोहित भैया को दिखाना है, समथिंग लाइक that. ओवरऑल जैसे इनका आईपीएल रहा है उस तरह से नहीं रहा है, लेकिन he is doing good. इनके आईपीएल करियर 2023 की ही बात कर सकते हैं। IPL in the second inning सात मैचेस, मतलब सेकंड इनिंग में, मतलब ये कुछ ऐसे डेटा हैं जो नॉट टी ट्वेंटी में है, क्योंकि टी ट्वेंटी इन्होंने बहुत ज्यादा खेला नहीं है इंडिया के लिए। कहने का मतलब प्रेजेंट फॉर्म को देख के मुझे सही लगते हैं कि शर्मा जी के साथ एक लेफ्ट राइट हैंड कॉम्बिनेशन अच्छा रहेगा। आपकी क्या राय है शुभमन गिल को लेके? अगर आप चाहते हैं तो जरूर यहाँ मेंशन करें। शुभमन गिल का करंट फॉर्म नहीं चल रहा है। हमारे सेकंड नंबर पे मोस्ट फेवरेट कोहली जी हैं, आईपीएल के मोस्ट रनर, आरसीबी जीते या ना जीते, but this person is doing everything for whatever he do. और अभी तो ऑरेंज कैप होल्डर्स हैं। स्ट्राइक रेट ये जो 89 प्लस वाला जो हाई स्कोर है, याद है ना पाकिस्तान के खिलाफ, ये वही फिगर है। एक तरफा मतलब कैसे उन्होंने डील किया था एंड एक डिफरेंट सिचुएशन से निकाला था, तो इनकी कैपेसिटी पे मैं शक नहीं करता। बाकी दर्शक हैं, आप जो कहना चाहे कह सकते हैं। ये उन्होंने at the twenty twenty world cups में कितनी खेली है, ये world cups की इनिंग का डेटा है कि 19 इनिंग्स हैं, 845 रन है, एवरेज कमाल का है 76.88। स्ट्राइक रेट पे सवाल आप उठा सकते हैं, और मुझे लगता है कि जिस सिचुएशन से ये गेम्स को ले जाते हैं, वहां पे स्ट्राइक रेट उतना मैटर तो नहीं करता। दस बार फिफ्टी प्लस स्कोर एटी नाइन के स्कोर पे अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाते हैं, वो देख के इनके स्ट्राइक रेट पे अगर आप क्वेश्चन मार्क लगाते हैं तो आप गलत हैं, क्योंकि इस पर्सन ने मैच वहां से निकाला है जहां से आप उम्मीद नहीं करते हैं। So I think these three are the best selection till now. आते हैं सूर्य कुमार यादव जी पे, टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट माने जाते हैं, फिफ्टी फिफ्टी world cup का भी हिस्सा रहे हार्दिक पांड्या के चोटिल होने के बाद, बट यहाँ पे इनको टीम के बाहर मुझे लगता है ये प्लेइंग इलेवन का हिस्सा हमेशा रहेंगे, फोर्थ से फिफ्थ नंबर पे आएंगे। अब ये देखना है कि ये आते हैं या Sanju Samson, I think Sanju Samson और ऋषभ पंत भी हैं, तो वो लोग थर्ड और फोर्थ पोजीशन के, फोर्थ और फिफ्थ पोजीशन के हकदार होंगे और ये शायद फिफ्थ से सिक्स पे जाएं। ये मैनेजमेंट का डिसीजन। फिलहाल ये एक सिलेक्शन अच्छा है। इन ट्वीट इन टी ट्वेंटी इन्होंने ट्वेंटी थ्री मैचेस खेले। मैं आईपीएल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं इंटरनेशनल मैचेस की। यहाँ पे छह सौ बहत्तर रन है, एवरेज काफी कम है, लेकिन स्ट्राइक रेट कमाल का है, क्योंकि ये जिस नंबर पे आते हैं वहां आप एवरेज नहीं निकाल सकते। वहां जो होना चाहिए वो स्ट्राइक रेट होना चाहिए। आईसीसी रैंक इनकी सेकंड है, तो टी ट्वेंटी के सेकंड नंबर के बल्लेबाज हैं। तो इस सिलेक्शन पे आपकी क्या राय है? वैसे मुझे नहीं लगता कि आप में से कोई भी सूर्य कुमार यादव जी को डिसलाइक करता होगा। इन दैट केस पंत जी अभी वापसी की है, कमाल की वापसी आईपीएल में, दिल्ली के लिए सबसे ज्यादा रन बनाने वाले यही हैं। और नो डाउट विदेशी पिचों पे इन्होंने इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया में जो अपना जलवा दिखाया है टेस्ट क्रिकेट में, तो एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज होने के साथ अगर कोई बंदा टेस्ट क्रिकेट में इतना तगड़ा जलवा दिखाता है तो उस पर डाउट नहीं कर सकते कि ही इज नॉट समथिंग. और ये तो खैर आईपीएल का एक डेटा है, लेकिन मुझे लगता है कि once you know about the player this data doesn't matter, you know the capacity. अभी कुछ पारियां आपने देखी, और अच्छी बात है कि संजू जी के साथ ही आए हैं, तो एक अंडरस्टूड है कि संजू या ऋषभ में से कोई एक ही प्लेइंग इलेवन का हिस्सा एक टाइम पे हो सकता है, क्योंकि दोनों विकेट कीपर बल्लेबाज है। कौन होगा, क्या होगा, परिस्थितियां बताएंगे, आने वाले मैचेस बताएंगे। तो जी हाँ, काफी दिनों से इग्नोर किए जाने के बाद कहते हैं ना, शांति से इस पर्सन ने जवाब दिया है। आईपीएल में अपनी कप्तानी से राजस्थान को टॉप रैंक, अच्छे नॉक्स खेले हैं, बंदा शांत रहा। कितने दिनों से बवाल चलता रहा कि संजू कब आएगा, संजू कब आएगा, संजू आ गया। Sanju is entering like Sanju Baba. Sanju Samson के टी ट्वेंटी कैरियर की बात करें तो कुछ खास उतने मौके मिले नहीं हैं और थर्ड फोर्थ नंबर पे आए तो एक्चुअली क्या इनको जो मौके मिले हैं ना, मौके पे परफॉर्मेंस इनकी उतनी अच्छी निकल के आई नहीं है। कुछ वनडेज में किया है, बट टी ट्वेंटी में देखिए उन्नीस उन्नीस आठ दो तेईस पंद्रह दस सत्ताईस सात जीरो, कहीं ना कहीं ये फोर्थ से फिफ्थ नंबर पे आते हैं और इनको बैटिंग ठीक ठाक वहां पे मिल जाती है। हर बार इतनी सिचुएशन नहीं होती कि दस बॉल बची हो, बट वहां नहीं जलवा दिखा पाए, लेकिन फिर भी मौका दिया गया क्योंकि बंदे में टैलेंट की कमी नहीं है। कंटिन्यू नाम उठता है, देखते हैं मौके को भुनाते हैं कि नहीं। तो ये एक ऐसे प्लेयर हैं जो थोड़े से नए हैं और एक्सपेक्टेड था और मौका मिला, नहीं भी मिलता तो भी एक्सपेक्टेड नहीं था। इनकी बैंड बजी हुई है। गुजरात को छोड़ से जब से मुंबई में गए हैं और इनकी कप्तानी पे बहुत सारे सवाल उठाए गए, लेकिन ये वाइस कैप्टन है।
बंदे के टैलेंट में मुझे कोई डाउट नहीं है, ऑलराउंडर है। और फिलहाल आप देख सकते हैं कि इस आईपीएल में अपनी गेंदबाजी पे काफी काम कर रहे हैं, क्योंकि यार हम जिस तरह की टीम लेके उतरे हैं उसमें हमारे पास स्पिन इफेक्टेड ज्यादा है। पेस बॉलर में हम मोहम्मद सिराज और बुमराह के साथ हैं। एक स्पिनर अगर रखते हैं, चाहे यूजी खेलेंगे या तो कुलचा खेलेंगे, ठीक है, कुलदीप खेलेंगे, तो उस केस में एक ऑलराउंडर हमारे पास और जडेजा पक्का खेलेंगे या अक्षर पटेल में से कोई एक आएगा। तो टोटल चार बॉलर चाहिए, दो फास्टर एक स्पिनर, पांच बॉलर एक्चुअली चाहिए। तो एक ऑलराउंडर होना चाहिए, एक स्पिनर फिर एक जडेजा। इस तरह से क्या कॉम्बिनेशन बनाती है टीम मुझे ज्यादा नहीं पता, इतना क्रिकेट का एक्सपर्ट नहीं हूँ। इनके आईपीएल हिस्ट्री की बात छोड़िए, मुझे नहीं पता, बट टी ट्वेंटी के अच्छे खिलाड़ी हैं। फिलहाल हालिया फॉर्म नहीं अच्छा है, आईपीएल के फॉर्म के अकॉर्डिंग तो नहीं अच्छा है, but person can do many things. Talent है, वाइस कैप्टन बना है, कुछ तो टीम ने सोचा होगा। हालांकि आपकी राय अलग है, गालियां मत दीजिएगा कमेंट में। दुबे जी, दुबे जी के बारे में शर्मा जी काफी मेहरबान हैं, उनको काफी अच्छा लगा। इनकी पावर हिटिंग आप आईपीएल में देख सकते हैं स्पिनर्स के खिलाफ और फास्टर्स के खिलाफ। तो दुबे जी की परफॉर्मेंस हालिया टाइम में कमाल की है, पावर हिटर हैं। तो शर्मा जी का कहना था कि इंपैक्ट प्लेयर रूल के आने से इनसे गेंदबाजी नहीं हुई है, और अगर ये गेंदबाजी करे तो ज़्यादा इफेक्टिव होंगे। जैसे कि आप इंग्लैंड में देख लें, ऑस्ट्रेलिया में देख लें, तो ट्रेविस हेड हुए और ग्लेन मैक्सवेल हुए, फाइनल में बॉलिंग की थी, विकेट्स निकाले तो रोहित शर्मा के, ग्लेन मैक्सवेल ने, ट्रेविस हेड ने सेमीफाइनल में अफ्रीका की विकेट्स गिराई थी। तो वैसे ही हमें भी बॉलर चाहिए। जैसे यूवी पाजी का रिप्लेसमेंट वैसे तो मिलना मुश्किल है, Yuvraj Singh is something different, but अगर ये रिप्लेसमेंट बनना चाहते हैं तो इनको bowling is a important fact, ठीक है, क्योंकि हम चाहते हैं कि जब दुबे जी भी खेलेंगे और पांड्या जी भी खेलेंगे, एक मैच में दोनों खेलेंगे नो डाउट। तो हम चाहते हैं कि हमारी जो थर्ड फोर्थ ऑर्डर के बाद के जो बैट्समैन आते हैं वो बैट्समैन कम ऑलराउंडर हमें ज़्यादा चाहिए, जो फील्डिंग बैटिंग बॉलिंग। तो अगर मैं अगर ध्यान से देखूं तो शायद दुबे जी, पांड्या एंड जडेजा जी, यहाँ तक तो हमें चाहिए ही चाहिए। मतलब ये आठवें नंबर तक बल्लेबाजी और गेंदबाजी, मतलब हमें तीन चार प्रॉपर बैट्समैन और उसके बाद फिर हमें बैट्समैन बॉलर, मतलब नाइन्थ लेवल तक हम जब जाते हैं तो हमें जैसे कुलदीप यादव जी ने भी अच्छी बैटिंग की थी। आते हैं अपने नेक्स्ट पे, Jadeja ji, full package, full package and he is a kind of performer कि अगर ये बैट से नहीं चले तो बॉल से, बॉल से नहीं चले तो फील्ड से, मतलब he will put his impact in the game, no doubt. It is one of the best selection I can say कि मतलब अच्छी सिलेक्शन है। और इन्हीं के पैरेलल परफॉर्मेंस में आते हैं अक्षर पटेल।
50-50 world cup में सेलेक्ट होते होते चोट के कारण या जिसके भी कारण बाहर हो गए थे। इस बार he is a part of 15, part 15 में है। टोटल 19 प्लेयर्स का सिलेक्शन है, उसमें रिजर्व भी रखे गए हैं, तो अंडर 15 में ये हैं Axar Patel. Similar to the Jadeja but not Jadeja, left hander batsman है, सीधा जडेजा जी की तरह स्टंप टू स्टंप बॉलिंग करते हैं, बट जडेजा के पास जो एक्सपीरियंस है इंटरनेशनल का, उतने इंटरनेशनल अवसर मिले नहीं। कई कई बार ऐसा नहीं होता कि आप एक ऐसे एरा में पैदा हो जाते हो कि किसी डोमिनेटेड खिलाड़ी के अंदर आ जाते हो, जैसे दिनेश कार्तिक जी एम एस धोनी के चलते आगे नहीं आ पाए, टैलेंट में कमी नहीं है लेकिन धोनी जी के आगे उस एरा में पैदा हुए हैं। वही हाल मुझे भी लगता है कि अक्षर पटेल जी जडेजा के एरा में आ गए हैं। तो कहीं ना कहीं जडेजा और इनमें काफी सिमिलैरिटी और कुछ डिफरेंसेस भी हैं, और इसी के रीजन से कौन प्लेइंग 11 का मौका होगा या नहीं होगा ये अलग बात है, बट 15 में है एंड आईपीएल में इनका इम्पैक्ट काफी अच्छा चल रहा है। वैसे भी इन्होंने जब भी मिला, he is a kind of player कि जब भी मौका मिला तो उन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई है, तो मुझे इनमें कोई डाउट नहीं है, सिलेक्शन अच्छा माना जा रहा है यहाँ पे। यादव जी 50-50 world cup, इधर अभी आईपीएल, पिछले कुछ सालों में इस इंसान ने अपने आप को बहुत बेहतर किया है, बहुत बेहतर किया और खुद को दिखाया है। और वैसे भी इंडिया के बड़े भरोसेमंद स्पिनर रह चुके हैं, बीच का समय नहीं सही था, तो I think he is a good choice. Chahal साहब भाई कुलचा, I don't know why RCB release him, is doing very damn good for Rajasthan के लिए, जितना ये जनाब अच्छा कर रहे हैं। एंड काफी मशक्कत के बाद 50-50 world cup, last T twenty world cup में राहुल चहर को कैसे ले लिया और वरुण चक्रवर्ती को और कुलदीप और चहल दोनों को छोड़ दिया था, वो तो मुझे समझ में ही नहीं आया था पिछली T20 world cup की team, but he is back. बंदे की वाइफ को लेके कितने मीम्स, कितने मजाक, पता नहीं क्या क्या पर्सनल लाइफ से लेके इसको उड़ाते हैं। कहते हैं ना कि एक स्पोर्ट पर्सन की डेडिकेशन होती है अपने काम के लिए, एंड ही प्रूव्ड it. करो इसकी वाइफ का मजाक, लगाओ मीम्स, सारी बदतमीजी आप सोशल मीडिया पे पार कर लो, बट ये पतला सा दिखने वाले इंसान, व्हाट अ चतुर चंचल चालाक Chahal. And let's see, I hope he he will grab the opportunity for India this time. Arshdeep Singh fast bowling में हमारे पास एक कारण ये है कि उन्होंने कई सारी टी ट्वेंटी मैचेस में बॉलिंग की है, उनके पास अपना इंटरनेशनल एक्सपीरियंस भी है, विदेशी पिचों पे खेलने का भी है। He is a good bowler, he has proved time to time himself. आप कह सकते हैं कि हर्षल पटेल होने चाहिए, खलील अहमद होने चाहिए, लेकिन खलील अहमद या हर्षल पटेल को बहुत ज्यादा मौके दिए ही नहीं गए हैं नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे। He is not a bad option. Khaleel Ahmed को रखा गया रिजर्व में, आवेश खान को रिजर्व में रखा गया है, रिंकू सिंह को, शुभमन गिल को, दो बैट्समैन दो बॉलर को रिजर्व में रखा गया है, ठीक है। तो I think uh, बढ़िया है। आई इनके बारे में तो मुझे नहीं लगता कोई analysis करना चाहिए। Best bowler in the world, death specialist, इतनी फ्लैट पिचेस में भी इस बंदे ने इस आईपीएल में अपना करियर बना के रखा है। विकेट्स का देखिए नंबर, इकोनॉमी को देखिए, what a bowler he is. तो मुझे नहीं लगता इन पे कोई analysis, और इन पे अगर आप क्वेश्चन मार्क उठाते हैं तो you can put a question mark, अपने आप पे सवाल उठा सकते हैं आप, मुझे नहीं लगता। सवाल आप यहाँ उठा सकते हैं, फिफ्टी फिफ्टी world cup के फाइनल में भी इनका खास रहा नहीं, बस श्रीलंका के खिलाफ पता नहीं इनको क्या हो जाता है, पागलों की तरह खेलते हैं। अभी करंट मौजूदा आईपीएल में भी इनका कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है, कभी ऑफ एंड ऑन चल रहे हैं, लेकिन कोई इंसिडेंट क्या है कि ये जैसे कि टेस्ट में इनकी परफॉर्मेंस आला रही है, इंग्लैंड के खिलाफ हो, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ की सीरीज हो, विदेशी पिचों पे अच्छा किया है इन्होंने नो डाउट। और किसी भी प्रेजेंट टाइम में मौजूदा बॉलर्स में ही इज अ वेल एक्सपीरियंस और no doubt he is a good bowler. Track पे आने पे क्या लगेगा समय नहीं पता, बट बॉलर खराब नहीं है। तो देखा जाएगा कि सिराज और अर्शदीप में किसको मौका दिया जाता है या तीनों को मौका दिया जाता है। बुमराह इज फिक्स्ड, सिराज और अर्शदीप का कॉम्बिनेशन है, डिपेंड करता है कि हम ज्यादा स्पिन लेके उतरते हैं या ज्यादा फास्ट बॉलिंग लेके उतरते हैं, क्योंकि सिराज या अर्शदीप या बुमराह बैटिंग मतलब हमारे बॉलर्स स्टार्क की तरह या पैट कमिंस की तरह नहीं करते हैं, शक्ति लगाते हैं बट उतना नहीं लगाते, इसलिए हम ऑलराउंडर्स की तरफ ज्यादा भरोसा करने की कोशिश करेंगे। शुभमन गिल भाई हमारे फिफ्टी फिफ्टी world cup में ओपनर बैट्समैन रहे, इनकी जगह जब तक ये चोटिल थे ईशान किशन थे, अदरवाइज इन्हीं को प्रेफर किया गया, फाइनल में खेल नहीं पाए वो अलग बात है। Is a good player, last year तो गुजरात के लिए ट्रॉफी जिताने तक का काम इन्होंने ही किया है, कैप्टनसी में इस बार बैटिंग नहीं कर पा रहा है। तो ये थे हमारे टॉप 15 स्क्वाड जो फिक्स है। इसमें अपनी कमेंट में राय जरूर बताएं, मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है। ये कुछ आईपीएल्स की इनिंग्स हैं, टी ट्वेंटीज की हैं, ठीक है, बॉलिंग की, लेकिन आ, मुझे लगता है कि ये इससे ज़्यादा परफॉर्मेंस कर सकते हैं। शुभमन गिल के बारे में मुझे कहने की जरूरत नहीं है, रिजर्व में रखे गए हैं, थोड़ा सा इनके लिए आपको बुरा लगेगा रिंकू सिंह के लिए, लेकिन मुझे लगता है अगर रिजर्व में रखा गया तो भी अच्छा है, at least being not top 15, reserve के प्लेयर प्लेइंग 11 में घुस पाएंगे कि नहीं या नहीं। लोग कहते हैं कि फिनिशिंग के तौर पे इनको रखा जाना चाहिए था। खैर मुझे नहीं लगता कि दुबे जी का रिप्लेसमेंट ये है, ये इनकी एक अलग प्रतिभा है, no doubt this person has done, बहुत अच्छा इन्होंने किया है। अब सेलेक्टर्स की अपनी राय है, हम क्रिकेट स्पेशलिस्ट हैं नहीं, लेकिन आप अपनी राय जरूर दें, आप जनता हैं। और ये रही इनकी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में 356 रन है, बैटिंग एवरेज कमाल का, स्ट्राइक रेट और हाईएस्ट स्कोर और 250। तो ये जो स्ट्राइक रेट है ना, ये इस बंदे से ज्यादा किसी को हो भी नहीं सकती यार, 10-15 बॉल खेलने को मिलती है इस बंदे ने, और जब भी मिलता है टीम में इनपुट दिया है किस पे 38, तो ठीक है। अब मुझे नहीं लगता कि ऐसा कई लोग का मानना है कि इनको टॉप 15 का स्क्वाड भी होना चाहिए था। अब मैनेजमेंट का डिसीजन है, मैं एनालिसिस नहीं हूँ, अलग अलग एनालिसिस का अलग कहना है, लेकिन हाँ I also feel कि होना चाहिए। खलील अहमद प्रेजेंट टाइम में आईपीएल में कमाल की आ, आप कह सकते हो कि पावर प्ले में गेंदबाजी अच्छी की है बंदे ने दिल्ली के लिए, तो नो डाउट। बट मतलब को लोग का कहना है कि सिराज की जगह इनको होना चाहिए था प्लेइंग इलेवन में रादर देन रिजर्व। सिराज की जगह कई लोग का कहना है इनको होना चाहिए था। बुमराह को can't replace, Arshdeep Singh is doing good, तो I can't put a question mark. तो अब पता नहीं मैनेजमेंट का क्या डिसीजन है, आप अपनी राय यहाँ पे दें। और लास्ट में आते हैं Avesh Khan. Avesh Khan is off and on cricketer, like sometimes he do good, sometimes is not good. So अगर ये रिजर्व में है तो कोई बड़ी बात नहीं है, इनको मतलब आप प्लेइंग इलेवन में रखें मुझे नहीं लगता अभी इनकी जरूरत है, इनसे बेहतर ऑप्शंस आगे वाले थे। तो ये अपनी जगह सही है, शुभमन गिल की परफॉर्मेंस के हिसाब से वो अपनी जगह सही है। रिंकू सिंह और खलील अहमद को आप कह सकते थे कि टॉप फिफ्टीन में जा सकते थे, बाकी कुछ अनकैप्ड प्लेयर जैसे अभिषेक शर्मा को कुछ लोगों का कहना था होना चाहिए था। तो खैर सबकी अपनी अपनी राय है, इंडियन क्रिकेट है, हम फैंस हैं, हम अपनी राय देते हैं, एक्सपर्ट अपनी राय देते हैं, सेलेक्टर्स का काम है चुनना। अगर चुनी हुई टीम जीत के आती है तो वही बेस्ट है, नहीं जीत के आती है तो बहुत सारे सवालिया निशान सारे क्रिकेट क्रिकेट टीम के बोर्ड पे अलग अलग देशों में लगाए जाते हैं। तो ये थी एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन आपके लिए, आप अपनी राय कमेंट में जरूर मेंशन करें। सीबीएसई टी पॉइंट के साथ बने रहें, ऐसे ही कुछ लेटेस्ट खबरों और पढ़ाई के साथ हम आपके साथ बने रहेंगे। मैं शिवम पांडे, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye everyone, have a good day.